Dear students, welcome to our channel. Today we will study worksheet number 55, Science Class 9. We will study परमाणु एवं अणु। परमाणु और अणु के बारे में स्टडी करेंगे। इसमें आज स्टडी करेंगे परमाणुकता और आणविक द्रव्यमान। जिज्ञासा दीदी परमाणुकता क्या होती है? ज्ञान पूछता है कि परमाणुकता क्या होती है। जिज्ञासा जवाब देती है, ज्ञान हम जानते हैं कि एक ही प्रकार के परमाणु आपस में रासायनिक अभिक्रिया कर तत्वों के अणुओं का निर्माण करते हैं। परमाणु मिलकर क्या करते हैं? अणुओं का निर्माण करते हैं। और भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु अभिक्रिया कर यौगिकों के अणुओं का निर्माण करते हैं। एक ही प्रकार के परमाणु मिले तो अणु बनते हैं, जबकि भिन्न प्रकार के तत्वों के परमाणु मिले तो यौगिकों का निर्माण होता है। किसी तत्व, यौगिक या परमा पदार्थ के अणु में कुल परमाणु की संख्या उस अणु की परमाणुकता कहलाती है। परमाणु की संख्या को परमाणुकता कहा जाता है। जैसे ऑक्सीजन के एक अणु में ऑक्सीजन के दो परमाणु होते हैं, तो ऑक्सीजन की परमाणुकता दो हुई, अथवा इसको द्विपरमाणु कहा जाएगा। जल के अणु में दो हाइड्रोजन मौजूद होती है और एक ऑक्सीजन होती है, कुल तीन परमाणु होते हैं, इसलिए इसकी परमाणुकता तीन है, इसलिए इसको त्रिपरमाणु कहा जाएगा। दीदी वैज्ञानिक किसी रसायन में उपस्थित विभिन्न परमाणुओं की संख्या का अनुपात और अणु का आणविक द्रव्यमान कैसे ज्ञात करते हैं? जिज्ञासा जवाब देती है, ज्ञान वे रसायन के एक नमूने में भी उपस्थित परमाणु के द्रव्यमान अनुपात की तुलना करके परमाणु द्रव्यमान से परमाणुओं की संख्या का अनुपात ज्ञात करते हैं। जैसे CO2 carbon dioxide परमाणु की संख्या का अनुपात एक अनुपात दो है। इसमें परमाणु की संख्या का अनुपात एक अनुपात दो है क्योंकि एक कार्बन है, दो ऑक्सीजन है। कार्बन और ऑक्सीजन CO2 में मौजूद हैं। यदि द्रव्यमान का अनुपात ज्ञात करें तो तीन अनुपात आठ आता है। परमाणु द्रव्यमान का अनुपात ज्ञात करें तो परमाणु द्रव्यमान कार्बन का बारह होता है, ऑक्सीजन का सोलह होता है। तो बारह और सोलह का अनुपात, इसको काट दिया जाता है चार से, चार तीन बारह और चार चौके सोलह, तीन अनुपात चार आ जाता है इस तरह से। तो तीन अनुपात चार ये हमें मिल गया।
ए और बी का, ए ये है और बी ये है, यदि इनका अनुपात ज्ञात करें, तीन का तीन के साथ एक अनुपात एक आ जाएगा और आठ का चार के साथ दो आ जाएगा, तो एक अनुपात दो, इस तरह से अनुपात ज्ञात कर लिया जाता है। परमाणु की संख्या कार्बन एक है, ऑक्सीजन दो है। अणु और आणविक द्रव्यमान, किसी पदार्थ का आणविक द्रव्यमान उसमें मौजूद परमाणु की परमाणु के द्रव्यमान के योग के बराबर होता है। नीचे कुछ परमाणु द्रव्यमान दिए गए हैं। ऑक्सीजन का सोलह होता है परमाणु द्रव्यमान, कार्बन का बारह, सल्फर का बत्तीस, हाइड्रोजन का एक, सोडियम का तेईस, कॉपर का तिरसठ पॉइंट पाँच, फास्फोरस का इकतीस, क्लोरीन का पैंतीस पॉइंट पाँच और नाइट्रोजन का फोर्टीन यू या चौदह यूनिट होता है। अब इनको याद करना होता है, इनको याद कर लें अच्छे से ताकि हम आराम से आणविक द्रव्यमान निकाल सकें। सी ओ टू का आणविक द्रव्यमान ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, कार्बन का परमाणु द्रव्यमान प्लस दो गुणा ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान। कार्बन का परमाणु द्रव्यमान बारह होता है तो बारह हम लिख लेंगे, प्लस दो गुणा ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान सोलह होता है, तो उसे गुणा कर देंगे सोलह बत्तीस और बत्तीस और बारह चवालीस, इसका आणविक द्रव्यमान आ जाएगा। जल का आणविक द्रव्यमान निकालेंगे तो दो गुणा हाइड्रोजन का आणविक द्रव्यमान, हाइड्रोजन का द्रव्यमान कितना है, एक होता है दो गुणा एक, और ऑक्सीजन का द्रव्यमान सोलह होता है सोलह गुणा एक, तो सोलह और दो अट्ठारह हो जाएगा। इसी तरह N H four C L का निकालेंगे, N H four C L में नाइट्रोजन का चौदह, एक गुणा चौदह, हाइड्रोजन का एक होता है चार गुणा एक, और क्लोरीन का पैंतीस पॉइंट पाँच होता है एक गुणा पैंतीस पॉइंट पाँच। इनकी गुणा करके जोड़ते हैं इनको तो तिरपन पॉइंट पाँच हमें मिलता है। इसी तरह एन ए सी एल का निकाल सकते हैं, एन ए सी एल का एक गुणा तेईस, क्योंकि सोडियम का तेईस होता है और क्लोरीन का साढ़े पैंतीस होता है, पैंतीस पॉइंट पाँच। इनको जोड़ेंगे तो अट्ठावन पॉइंट पाँच यू आ जाएगा हमारे पास। कुछ क्वेश्चन है, प्रश्न नंबर एक देखिए, परमाणुकता किसे कहते हैं, इन रसायनों की परमाणुकता बताइए। परमाणुकता किसे कहते हैं, किसी तत्व, यौगिक या पदार्थ में कुल परमाणुओं की संख्या को परमाणुकता कहा जाता है। ये इसकी परिभाषा राइट कर लेंगे और कुछ पदार्थ हमारे पास है, इनकी परमाणुकता ज्ञात करेंगे।
सी यू एस ओ फोर की परमाणुकता कितनी होगी? एक कॉपर है, एक सल्फर है और चार ऑक्सीजन है, तो चार और दो छः, सी यू एस ओ फोर की परमाणुकता छः होगी। एच सी एल की परमाणुकता, एच सी एल की परमाणुकता दो होगी, एक हाइड्रोजन है एक क्लोरीन है। फिर एस एट की परमाणुकता, इसमें आठ सल्फर हैं तो आठ हो जाएगी। एन ए सी एल की परमाणुकता दो हो जाएगी, एन ए सी एल की परमाणुकता दो, एक सोडियम है एक क्लोरीन है। फिर H two C O three की परमाणुकता दो हाइड्रोजन है एक कार्बन है तीन और तीन छः, तो इसकी छः हो जाएगी। जल अणु में परमाणु की संख्या का अनुपात परिकलित करिए। तो इसमें जल के अणु में हाइड्रोजन का जो परमाणु द्रव्यमान होता है वो एक होता है और दो हाइड्रोजन का हो जाएगा, दो से गुणा कर देंगे तो दो हो जाएगा। फिर ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान सोलह होता है तो दो का सोलह के साथ अनुपात ज्ञात कर लेंगे हम, दो अनुपात सोलह बराबर एक अनुपात आठ आ जाएगा हमारे पास, तो ये अनुपात आ जाएगा। ये तो हो गया जल का। आगे क्वेश्चन नंबर तीन है, दिए गए अणुओं का आणविक द्रव्यमान परिकलित करिए। आणविक द्रव्यमान हमें निकालना है एन ए सी एल का। एन ए सी एल का ये यहाँ से आप कर लेंगे। सी यू एस ओ फोर का देखिए, सी यू एस ओ फोर, तो सी यू की, सी यू का जो है एक गुणा तिरसठ पॉइंट पाँच इसका आणविक द्रव्यमान होता है, तो तिरसठ पॉइंट पाँच प्लस सल्फर का जो आणविक द्रव्यमान होता है वो हम राइट करेंगे, सल्फर का बत्तीस होता है, बत्तीस और प्लस ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का होता है सोलह, तो सोलह को चार से गुणा कर लेंगे, चार गुणा सोलह। तो हम क्या करेंगे अब, तिरसठ पॉइंट पाँच और बत्तीस और सोलह चौके चौंसठ, इन सबको जोड़ लेंगे। पॉइंट पाँच ऐसे कैसा, चार दो छः और तीन नौ और छः और छः बारह तीन पंद्रह, तो पंद्रह यहाँ आ जाएगा, एक सौ उनसठ पॉइंट पाँच यू आ जाएगा किसका, कॉपर सल्फेट का। आगे H two C O three, H two C O three में हाइड्रोजन के लिए हम लिखेंगे एक गुणा दो प्लस कार्बन के लिए लिखेंगे एक गुणा एक गुणा बारह और फिर ऑक्सीजन के लिए तीन गुना सोलह लिखेंगे। तो एक गुणा दो दो गया, बारह गुणा एक बारह आ गया और सोलह तिया अड़तालीस। तो इन सबको ऐड कर लेंगे, आठ और दो दस और दो बारह, एक चार एक पाँच और एक छः, बासठ यू आ जाएगा, सिक्सटी टू यू आ जाएगा H two C O three का।
एच टू ओ का, एच टू ओ का निकालेंगे तो हाइड्रोजन के केस में दो हो जाएगा, ऑक्सीजन के केस में सोलह हो जाएगा, तो अट्ठारह यू आ जाएगा। तो इस तरह से आप इसको हल कर सकते हैं, आणविक द्रव्यमान ज्ञात कर सकते हैं। तो बच्चों ये थी आपकी साइंस की वर्कशीट। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।